Good morning student, I am Anita Anishad from Aksar School Today we are starting first chapter का question number 2, page number 4 First chapter GK subject, GK journal knowledge, GK का full form, journal knowledge आपकी textbook आपके पास है, first standard की textbook GK आपके पास है उसमें आपको ये first chapter का second question आज आपको write करना है तो मैं आपको ये समझा रही हूँ और आप इसी तरह से इसे आपकी book में समझ के write करोगे चलो question number 2, flee in the blanks of each statement with appropriate words आपको आपकी जो question में पूचेगे हैं, उससे find करना है और उससे relative words आपको यहाँ पे write करना है पहला question, in our hand, in our one hand there are कितने fingers होते हैं आपके one hand में कितने fingers होते हैं, one, two, three, four, five तो आपको क्या लिखना है, एक हाथ में आपके कितने fingers होते हैं, five तो आपने क्या लिखा हैं आपके five fingers second question, in our two hands there are ten fingers याने कि आपके दोनों hand में कितने fingers होते हैं यहाँ पर देखो question में दिखाया है, आपको यह, आपके जो यह picture है आपको इसमें से ही find करके लिखना है student आपके यह picture है, तो आप देखो आपके one hand में कितने हैं five, है न, five picture, okay तो आपने क्या लिखा, देखो one, two, three, four, five तो आपने five लिखा, अब two hand में आपके कितने हैं fingers one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten तो आपने क्या लिखा यहाँ पे ten fingers आपके two hands में ten fingers होते हैं one hand में five fingers होते हैं और आपको इस picture में देखना है और समझना है उसके बाद इसमें आपको right करना है the knee, knee किसे कहते हैं आपको मैंने बताया था parts of body में knee, घुटने को कहते हैं न नी देखो यह जो आपका knee है, घुटना है उसे हम knee कहते हैं चलो, the knee is a part of our knee किसका part से, leg का किसका part से, leg का तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे leg, the knee is a part of our leg किसका part है, आपके knee का knee आपके leg का part है तो आप क्या लिखोगे, leg the elbow, मैंने आपको बताया था न, आपके hand में जो क्यों नहीं होती है, उसको elbow कहते है the elbow is a part of our hand यह देखिए picture, आपको साथ में picture दिखायवा है यह आपका hand है और यह आपका elbow है तो वो किसका part है, आपके hand का part से elbow elbow किसका part से hand का तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे, hand फ्रिफ्ट कोशन देखिए, the soldier is a part of our hand आपका कंदा, देखो, soldier का भी picture है यहाँ पर soldier, आपका यह जो soldier है, वो किसका part से hand का soldier कहाँ पर होता है, hand की उपरी parts पर तो आप यहाँ पर hand लिखेंगे, ओके student, चलो next, we hear with our ears, हम कैसे सुनते हैं, कहां से सुनते हैं, आपके ears से, आपके ears से, आप यहाँ पर क्या लिखोगे, ears, we see with our eyes, see, see मतलब देखना, here मतलब सुनना, तो see आप देखते किसे हो, आपकी eyes से, तो आप यहाँ पर क्या लिखोगे eyes question number 8 we chew food with our teeth आप खाना कैसे खाते हो आपके teeth से ठीक है ना आप teeth से चिवो करकरके आपका food खाते हो चलो we smell with our smell मतलब आपको सुगन दाती है अच्छे चडिस पनते हैं तो सुगन दाती है कोई कैसी भी flowers है आप smell करते हो flowers में भी आपको rose फिर आप बोलते हो बहुत अच्छी smell है उसको smell मतलब सुगना तो आप कहां से सुगते हो nose से nose से आप कहां से सुगते हो smell कहां से लेते हो nose से तो आपको यहाँ पर क्या लिखना होगा we smell with our nose आप smell करते हो किस से nose से 10 questions we feel the touch with our skin आपके कैसे feel होता है आप कैसे आपके body पे किसको touch करने पे feel होता है skin को यानि कि skin में आपको feelings आती है तो इस तरह से आप student यह पूरा page आप complete करोगे आपके textbook में आपको अभी यहाँ पर बहुती short form में मैं समझा रही हूँ बट आप का जब हम face to face होते तो और अच्छे से हम समझ के पढ़ते लिखते अभी आपको यह वीडियो से आपके textbook में आपका जो भी है page page number 4 इसको आप complete करोगे क्योंकि 1 to 10 chapter आपके final exam में आएंगे student सो टेक केर बाइ